मद्यप्रदेश के रतलाम में सरकारी स्कूल के टीचर का एक वीडियो खुब वाइरल हो रहा है इस टीचर पर छात्रा की बाल की चोटी काटने का आरोप लगा है बताया जा रहा है कि यो टीचर नशे में था और उसने एक बच्ची की चोटी काट दी वाइरल हो रही वीडियो में साब दिखाई देता है कि बच्ची रो रही है और टीचर उसके बाल काट रहा है इस दोरान इसने वीडियो बनाने वाले को भी धंकी दी कि तुम्हें जो करना है कर लेना इस सम्मन्द में फिलाल टीचर को सस्पेंट कर दिया गया है इस वीडियो में दिखाई देता है कि टीचर वीर सिंग जिसके हातों में कैची है वो पांचवी कक्षा की एक छात्रा की चोटी काट रहा है स्कूल के पास रहने वाले एक शखस ने बताया है कि उसने अचानक पांच-शे बच्चों के चिलाने की आवाज सुनी उसके बाद जब वे स्कूल में गया तो उसने देखा कि टीचर बच्ची के बाल काट रहा था इस पूरे मामले को लेकर लोग गाय का नेहा सिंग राठोर ने भी मध्यपरदेश की बीजेपी सरकार को गेरा है लेकिन सोचने बाली बात यह है कि जहां पर भारती जंता पाईटी की सरकारें ये दावा करती हैं कि हमें बेटियों को बचाना है और उन्हीं के राज्य में इस तरह की घटियां हरकते होती हैं जिस पर सरकार खामोश हो जाती है जबकि ऐसे मामलों पर ऐसे दंड मिलने चाहिए जो आने वाले वक्त में नजीर बन जाएं